संदीप पटेल छत्तीसगढ़ कैडर के 2020 बैच के IPS अधिकारी हैं। वे मूल रूप से मध्यप्रदेश के दमोह जिले के रहने वाले हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से बीएससी कर पहले ही अटेम्प्ट में ऑल इंडिया 464 रैंक के साथ उन्होंने UPSC एग्जाम क्रैक किया और इंडियन पुलिस सर्विस यानी IPS के लिए चुने गए। IPS अधिकारी संदीप पटेल मध्य प्रदेश के दमोह जिले के हाटा ब्लॉक के डोली गांव के रहने वाले हैं। उनका जन्म 9 अगस्त उन्नीस को हुआ था। उनके पिता दीप नारायण पटेल किसान थे। बुजुर्ग होने के चलते अब उन्होंने खेती बाड़ी छोड़ दी है। संदीप की मां उर्मिला पटेल गृहिणी हैं। संदीप से छोटी एक बहन भी है जिन्होंने पीएचडी की है। संदीप पटेल ने अपनी स्कूली शिक्षा मामा के घर से पूरी की। मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में स्थित पवई में संदीप के मामा का घर है। पवई के सरस्वती शिशु मंदिर से उन्होंने केजी वन से बारहवीं तक की शिक्षा पूरी की। दसवीं में उन्होंने बानवे दशमलव पाँच फीसदी जबकि बारहवीं में उन्होंने बानवे दशमलव छह फीसदी अंक स्कोर किए। ग्यारहवीं बारहवीं उन्होंने मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री से उत्तीर्ण की। बारहवीं के बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से उन्होंने बीएससी केमिस्ट्री ऑनर्स की डिग्री छिहत्तर परसेंट अंकों के साथ पूरी की। बीएससी के बाद पन्ना यूनिवर्सिटी से उन्होंने एमएससी करना शुरू किया, लेकिन एक साल के बाद ही UPSC एग्जाम की तैयारी करने के लिए बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी। बीएससी के बाद वैकल्पिक विषय के तौर पर हिंदी साहित्य लेकर संदीप पटेल ने हिंदी माध्यम से UPSC एग्जाम की तैयारी शुरू की। पहले ही प्रयास में ऑल इंडिया चार रैंक के साथ उन्होंने UPSC एग्जाम क्रैक कर लिया और IPS अधिकारी बने। उन्हें 2020 बैच और छत्तीसगढ़ कैडर अलॉट हुआ। उन्होंने 10 अक्टूबर 2020 को इंडियन पुलिस सर्विस ज्वाइन की। सरदार वल्लभ भाई पटेल पुलिस प्रशिक्षण अकादमी हैदराबाद से ट्रेनिंग खत्म करने के बाद फील्ड प्रशिक्षण के लिए उनकी पोस्टिंग प्रशिक्षु IPS के तौर पर सूरजपुर जिले में हुई। सूरजपुर में वे विश्रामपुर थाना प्रभारी रहे। सूरजपुर के बाद संदीप पटेल बिलासपुर के सिविल लाइन में सीएसपी रहे। इस दौरान गैंग वॉर को खत्म करने के लिए उन्होंने पुलिसिंग टाइट की। एसएसपी संतोष सिंह के नेतृत्व में चलाए जा रहे निजात अभियान के तहत नशे के खिलाफ उन्होंने प्रभावी कार्रवाई की। विधानसभा चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न करवाने में उनकी अहम भूमिका रही। संजू त्रिपाठी हत्याकांड के फरार आरोपी को भी उन्होंने गिरफ्तार किया। बिलासपुर के बाद वर्तमान में संदीप पटेल कांकेर जिले के भानु प्रतापपुर में एडिशनल एसपी नक्सल ऑपरेशन के पद पर पदस्थ हैं। यहां पोस्टिंग के दौरान छोटे बेठिया थाना क्षेत्र के कलपर में एसएसपी इंदिरा कल्याण एलेसेला के मार्गदर्शन और दिशा निर्देश में चलाए गए नक्सल ऑपरेशन में उनतीस नक्सलियों को मारने में भी सफलता मिली।
इसके अलावा भी कई नक्सलियों को एनकाउंटर में ढेर किया गया। संदीप पटेल के नेतृत्व में डीआरजी द्वारा अंतर जिला नक्सली ऑपरेशन चलाकर सफलता हासिल की गई। निजी जीवन की बात करें तो संदीप पटेल की शादी साल 2022 में स्नेहलता पटेल के साथ हुई है। Bureau report, NPG news.